नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल कल्पना ओलिन वन पर आज हम आपको करके दिखाएंगे सर्वांग पुष्टी आसन इस आसन को करने के लिए अपने दोनों पैरों को फैला ले अपने दोनों हाथों को सामने की तरफ करें मुठी बनाएं और अपने सीधे पैर के टकने से अपनी मुठ्यों को लगाएं उल्टी तरफ जाते समय उल्टा हाथ उपर रखें सीधी तरफ आते समय सीधे हाथ की कलाई को उल्टे हाथ की कलाई पर रखें इस क्रिया को बारी बारी करें सांस को लेकर दीरे धीरे दोनों हाथों को उपर की और ले जाएं और फिर नीचे साथ लाते समय सांस छोड़ें इस क्रिया को बारी बारी हाथ बदल कर करें इस क्रिया को कम से कम तीन बार अवश्य दो राएं इस क्रिया को करने से समस्त अंग पुष्ट होते हैं शरीर लचीला बनता है साधक का ठिगना पंदूर होता है फेपडों के रोग दूर होते हैं कमर्वा पीट का दर्द भी ठीक होता है पाचन तंत्र सुचारू रहता है सर्वांग पुष्टी आसन करने से आपका शरीर लचीला बना रहता है यदि ये जानकारे आपको अच्छी लगी है तो हमारे वीडियो को जादा से जादा शेयर करें हमारे वीडियो को लाइक करें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जुड़े रहें कल्पना ओलिनवन के साथ मिलते हैं दुबारा एक नए आसन के साथ नमस्कार